हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. लोगों के मन में ये सवाल ज़रूर आता है कि अगर हस्बैंड और वाइफ के ब्लड ग्रुप्स हैं वो डिफरेंट हैं, और डिफरेंट के साथ साथ मैं Rh factor की बात कर रही हूँ कि Rh factor अगर उनकी पॉजिटिव है या Negative है, मतलब कि अगर हस्बैंड की Negative है, वाइफ की पॉजिटिव है, या फिर वाइफ की Negative है और हस्बैंड की पॉजिटिव है, तो क्या इस केस में उनकी जो होने वाली संतानें हैं उनमें किसी तरह की दिक्कतें आएगी, baby डिलीवरी में दिक्कत आएगी, प्रेगनेंसी में दिक्कत आएगी, क्या बच्चा सर्वाइव करेगा या नहीं करेगा, हज़ारों तरह के सवाल आते हैं। तो इसका सिंपल सा एक आंसर ये देना चाहती हूँ कि अगर हस्बैंड का ब्लड ग्रुप अगर Negative है तो कभी भी लाइफ में कोई भी दिक्कतें नहीं आने वाली हैं। लेकिन दिक्कतें तब शुरू होती हैं जब आपकी वाइफ का ब्लड ग्रुप Negative होता है। और दिक्कत भी होना किस तरह से होता है, सबसे पहले जब अगर प्रेगनेंसी होती है, प्रेगनेंसी होने में अगर ये आपकी फर्स्ट प्रेगनेंसी है और किसी तरह का कोई भी Abortion पहले नहीं हुआ, मिसकैरेज नहीं हुआ या आपने डीएनसी नहीं कराई, तो फिर कोई दिक्कतें नहीं हैं, baby को सर्वाइव कर सकते हैं, निकाला जा सकता है सेफली। क्योंकि बहुत सारे डॉक्टर्स आपको उस समय जब एट द टाइम ऑफ आप प्रेगनेंसी कंसीव करते हैं, आपको इमीडिएटली अपने डॉक्टर को ज़रूर बताना होता है कि वाइफ के और हस्बैंड के क्या ब्लड ग्रुप्स हैं, पॉजिटिव Negative सब कुछ बताना होता है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि अज्ञानता की वजह से बहुत सारे बच्चों की जानें भी चली जाती हैं। और ये बहुत ही मतलब ऐसा नहीं है, बहुत ही छोटी सी चीज़ें होती हैं, लेकिन ये बाद में जाके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं। तो अगर आपने जब भी प्रेगनेंसी कंसीव किया है, अपनी डॉक्टर को अपने ब्लड ग्रुप को बताना मत भूलिएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे कि मैंने डीएनसी की और Abortion इस तरह की बातें की, वो इस वजह से की क्योंकि यूटेरस में अगर किसी तरह का अगर कट मार्क है या उसमें बहुत सारे जो एंटीजेंस होते हैं, एंटीबॉडीज़ जो बनाने लगती हैं, तो इससे होता क्या है कि जो baby अगर में भी आपको तो नहीं पता ना कि baby जो कंसीव हुआ है वो उसका ब्लड ग्रुप क्या होने वाला है, और जो माँ है उनका Negative है, तो वो माँ का Negative है और सपोज़ अगर बच्चे का पॉजिटिव है, तो ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा फैटल हो सकती हैं, बच्चे की जान जा सकती है। क्योंकि बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा गया है कि अनरीज़न कुछ पता नहीं चलता है कि बच्चे की अचानक से स्वेलिंग इतनी ज़्यादा क्यों होने लगी बॉडी में, बच्चा इतना ज़्यादा अचानक से एनीमिया उसको क्यों हो गया, मतलब अनएक्सप्लेन्ड कुछ भी चीज़ें होती हैं। तो आपको इमीडिएटली अपने डॉक्टर से अपने ब्लड ग्रुप को ज़रूर डिस्कशन करना चाहिए। और जैसे कि अगर आपका कोई भी मिसकैरेज नहीं हुआ है, किसी तरह की डीएनसी नहीं हुई है, फर्स्ट प्रेगनेंसी है, तो बच्चे को सर्वाइव किया जा सकता है। उसके लिए सिंपल सिंपल सी एक टेक्निक होती है, immunoglobulin नामक एक इंजेक्शन होता है, तो उससे आपको प्रेगनेंसी के दौरान भी आपको दो या तीन इंजेक्शन लगते हैं, या फिर एज सुन एज जैसे ही baby की डिलीवरी होती है, as soon as possible immunoglobulin की एक इंजेक्शन लगती है, जिससे कि जो बन रहे जो एंटीजेंस हैं उसके जो मदद मिलती है, बच्चा सर्वाइव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प होती है।
और रही बात, आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चन होते होंगे कि कहीं गर्भ में है तो कोई दिक्कतें तो नहीं। देखिए, तब तक दिक्कतें नहीं आएंगी जब तक कि उन दोनों का, देखिए baby जो होता है अम्बिलिकल कॉर्ड से जुड़ा होता है, माँ के यूटेरस में जो प्लेसेंटा होता है वहाँ से जुड़ा होता है, कोई भी डायरेक्ट ब्लड का कोई भी कनेक्शन नहीं होता है। लेकिन इनकेस अगर मान लीजिए इसके पहले आपका मिसकैरेज हुआ है या फिर कुछ भी अगर डीएनसी हुई है जिसमें यूटेरस में अगर कट मार्क है, तो वहाँ पर ऐसा एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि वो अदर जो Negative एंटीजेंस हैं वो क्रिएट हो रहे होंगे, तो जिसकी वजह से baby के अंदर प्रॉब्लम आ सकती है, दिक्कतें आ सकती हैं। लेकिन एज सुन एज जैसे आप लोग immunoglobulin नामक अगर इंजेक्शन आप लेते हैं at the starting of pregnancy, उस टाइम फर्स्ट ट्राइमेस्टर में भी और 28 वीक तक भी अगर लेते हैं एक इंजेक्शन, तो baby को कोई भी दिक्कतें नहीं आती हैं। और baby के जन्म के बाद से एज सुन एज पॉसिबल वो इंजेक्शन ज़रूर लगाना चाहिए ताकि आने वाले बच्चे में भी कोई दिक्कत नहीं हो। मान लीजिए कि अगर आप सेकंड प्रेगनेंसी ट्राई कर रहे हैं, सेकंड प्रेगनेंसी के लिए कोशिश कर रहे हैं, सेकंड प्रेगनेंसी के लिए भी आपको कोई दिक्कतें नहीं आती हैं। एज सुन एज अगर वो इंजेक्शन आपको बहत्तर घंटे के अंदर लग जाता है तो आपकी अगली प्रेगनेंसी में भी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती है। कई बार अगर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा एक्यूट हो जाती है, कभी ऐसा लगता है कि baby के अंदर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो रही है या फिर बहुत जल्दी से जल्दी अगर उसे बचाना चाहते हैं तो Premature delivery भी होती है, जिसमें कि प्लान्ड सी सेक्शन होता है, जहां पर डॉक्टर आपकी सिजेरियन डिलीवरी करके बच्चे को एमनियोटिक फ्लूइड के साथ ही बाहर निकालते हैं। वो इस वजह से होता है कि वो बॉडी जो मदर की बॉडी होती है और baby की बॉडी का जो डायरेक्ट जो ब्लड से ब्लड का कनेक्शन है वहाँ से टूट जाए, एमनियोटिक सैक के साथ ही अगर baby आउट हो जाएगा तो baby के सर्वाइवल के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। मुझे लगता है कि ये video अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे अदर वीडियोस भी देखिए, चैनल अच्छा लग रहा है तो मेरे दूसरे चैनल को भी ज़रूर विजिट करिए, दोनों चैनल को सब्सक्राइब करिए और चाहो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching Twins My World.